नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh का सिंगरौली जिला तीसरी नजर की निगरानी में नहीं है। जी हां, ठीक सुना आपने, सिंगरौली जिले के आधे से ज्यादा सीसीटीवी कैमरे खराब पड़े हैं। अधिकारी अब अपना अलग तर्क देकर मामले से पल्ला झाड़ रहे हैं। आपकी टीवी स्क्रीन पर दिख रहे यह सीसीटीवी कैमरे महज दिखावे के लिए हैं। यह सीसीटीवी कैमरे कुछ देख नहीं रहे, यानी खराब पड़े हैं। सिंगरौली जिले में 50 ऐसे स्पॉट हैं जहां के सीसीटीवी कैमरा महीनों से खराब पड़े हैं। शहर के व्यस्ततम इलाकों से लेकर चौराहों तक के सीसीटीवी कैमरा बंद हैं। अपराधी बेखौफ घूम रहे हैं, लेकिन उनकी गतिविधियों पर नजर रखने की नीयत से लगाए गए कैमरे कुछ भी नहीं देख रहे। चाहे वह मस्जिद चौक हो या शहर का व्यस्त तुलसी चौक, सभी जगह का हाल एक जैसा है। सीसीटीवी कैमरा बंद होने के कारण अगर कोई भी घटना घटती है तो उसका सबूत नहीं मिल पाएगा। अपराधियों को ढूंढने में जहां सीसीटीवी कैमरा काम आता है, खराब होने की वजह से उसमें भी मदद नहीं मिल पाएगी। और हैरानी की बात है कि प्रशासन को पता होने के बाद भी मामले में तत्परता नहीं दिख रही। इस मामले में पुलिस अधीक्षक का कहना है कि हमने मुख्यालय को अवगत कराया है, जो होगा वहीं से होगा।
कि शासन की योजना के अंतर्गत कुल ज़िले में लगभग 148 कैमरे लगे हुए हैं। इसमें एक हनीवेल कंपनी थी जो जिसको मेंटेनेंस का काम मिला हुआ था, उससे कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया है। इस वजह से पिछले एक साल से कैमरों का मेंटेनेंस नहीं हो पा रहा है और हमारे लगभग 50 जो लोकेशंस हैं, कैमरे हैं, वो ख़राब हैं। कुछ कैमरे हम लोगों ने अपने स्तर पे जो ठीक हो सकते थे वो ठीक कराए हैं और शेष कैमरे जो हमारे स्तर पे ठीक नहीं हो सकते हैं उसके लिए हम लोगों ने पुलिस मुख्यालय को प्रस्ताव भेजा हुआ है। और जैसे ही जो है जानकारी मिली है कि ये जो इसका नवीनीकरण होगा कॉन्ट्रैक्ट का, तो उसके बाद ये सारी व्यवस्थाएं सुधर जाएंगी।